हेलो एंड welcome दोस्तों। साउथ अफ्रीका में खेले गए 2003 वर्ल्ड कप में एक नया ट्रेंड शुरू हुआ था और वो ट्रेंड था फास्ट बॉलिंग का। उस वर्ल्ड कप के अगर आप स्टैट्स उठा के देखेंगे तो ज़्यादातर गेंदबाज अपनी जो एवरेज पेस है उससे कहीं ज़्यादा तेज गेंदबाजी उस वर्ल्ड कप में कर रहे थे। आप शोएब अख्तर हो, ब्रेट ली हो, शेन बॉन्ड हो, ये सब वो गेंदबाज थे जो उस वर्ल्ड कप में 150 से ज़्यादा की स्पीड से गेंदबाजी कर रहे थे। इंडियन गेंदबाजों की बात करें तो जहीर खान, आशीष नेहरा 145 की रेगुलर पेस पर उस वर्ल्ड कप में गेंदबाजी कर रहे थे। वो ट्रेंड आगे बढ़ा, इंडिया आया और साल आया 2004 का, जब मुनाफ पटेल, बीआरबी सिंह और साथ में जम्मू कश्मीर से आने वाले आबिद नबी, ये वो खिलाड़ी थे उस साल के डोमेस्टिक में जिन्होंने अपनी तेज गेंदबाजी से पहचान बनाई। और आबिद नबी वो गेंदबाज थे जिनको एक वक्त पर इंडिया के one of the fastest bowler के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया था। और वो आते थे कहां से? जम्मू कश्मीर से। और जम्मू कश्मीर में उसके बाद से अगर देखें क्रिकेट थोड़ी सी ठंडी जरूर हो गई थी, लेकिन umran malik ने आकर के पूरी की पूरी जम्मू एंड कश्मीर की जो क्रिकेट खेलने वाली जनरेशन है उसको फास्ट बॉलिंग के लिए इंस्पायर कर दिया है। और अब कहीं ना कहीं जिस तरह के ट्रेंड्स आ रहे हैं और जिस तरह के प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं, आपको जम्मू एंड कश्मीर से फास्ट बॉलर की एक बड़ी और अच्छी खासी पौध नजर आ रही है। एक से बढ़कर एक तेज गेंदबाज, आप नाम लेते जाइए, इतने सारे गेंदबाज वहां पर नजर आ रहे हैं जो 140, 45 इजीली फेंक रहे हैं। और मजे की बात क्या है कि कोई 17 साल का है तो कोई 19 साल का और कोई 20 साल का। उनमें से 5 गेंदबाज मैंने पिक किए हैं जिनकी बात मैं आज के इस वीडियो में करूंगा, क्योंकि ये फास्ट बॉलर के बारे में एक्साइटिंग फास्ट बॉलर जो शायद इस वक्त इंडियन क्रिकेट की भी जरूरत है उसकी बात करेंगे। तो आप सब अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी दबा लीजिए, और अगर नए नहीं भी हैं तब भी आप सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस तरह के एक्साइटिंग वीडियोस एक तो मिलेंगे और दूसरा हम 20,000 सब्सक्राइबर से चंद कदम दूरी पर खड़े हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करिए। इस सूची में पांचवें नंबर पर हैं 17 साल के, सिर्फ 17 साल के यासिर रशीद, जो 140 प्लस क्लिक्स पर गेंदबाजी ऑलरेडी कर चुके हैं। और तेज गेंदबाजी की बात अगर होती है तो तेज गेंदबाजी में आप पेस किस किस तरह से जनरेट करते हैं, कई सारे तरीके होते हैं पेस जनरेट करने के लिए। जो बेसिक तरीका जो सबसे पहले सिखाया जाता है वो होता है कि अच्छा running in, fast bowler running in, और जिस तरह से दौड़ते हैं रनअप बड़ा कमाल का है इनका, और उसके बाद आके उस रनअप से उस तेज गति के रनअप से ये पेस जनरेट करते हैं और 140 क्लिक्स पर अच्छी खासी तेज गेंदबाजी का नमूना ये पेश कर चुके हैं। अंडर 19 ऑलरेडी खेल चुके हैं और सिर्फ 17 साल की उम्र है। आप सोचिए कि जब यही गेंदबाज 20, 22, 25 साल की उम्र में गेंदबाजी करेगा तो आगे चल करके क्या कर सकता है आने वाले समय में। बहुत ही मॉडेस्ट बैकग्राउंड से आते हैं और कश्मीर के अनंतनाग के रहने वाले हैं। ये एक चीज बड़ी कॉमन दिख रही है, जितने भी फास्ट बॉलर आ रहे हैं बड़े मॉडेस्ट बैकग्राउंड से आ रहे हैं, मिडिल क्लास फैमिली से आ रहे हैं और आकर के ऊपर के लेवल पर अच्छा करते हुए जा रहे हैं। उसके बाद इस सूची में चौथे नंबर पर Mustafa Yusuf, left arm fast bowler जो इंडियन क्रिकेट की डिमांड रहे हैं बहुत टाइम से। सप्लाई उतनी नहीं हो पाई, लेकिन इस वक्त जम्मू कश्मीर सप्लाई करने में लगा हुआ है। आपको तेज गेंदबाज और जब आपको चाहिए कि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर तो वो भी अब यहां से आने शुरू हो गए हैं। उसी कड़ी में नाम है मुस्तफा यूसुफ का। और इनकी अगर बात करें तो ये स्किडी कस्टमर हैं, तेज गेंद इनकी स्किड करके आती है। अक्रॉस फॉर्मेट अब तक इन्होंने जो भी क्रिकेट खेली है उसमें अच्छा किया है। उसके अलावा आईपीएल में ये दो दो टीमों के नेट बॉलर के रूप में ऑलरेडी रह चुके हैं। वो टीम है केकेआर और आरसीबी, जिनका हिस्सा ये ऑलरेडी रह चुके हैं। और 2022 के ऑक्शन में तीन बार इनका नाम आया था, लेकिन उस वक्त इनको कोई खरीदार नहीं मिला था। लेकिन पिछले एक साल में जो प्रोग्रेशन रही है बहुत कमाल की रही है इनके लिए। तो जरूर इस साल बहुत सारी टीमों की नजर में, रडार में हो सकते हैं। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर 140 की गति से गेंदबाजी करने की काबिलियत रखने वाला लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर। उसके बाद नंबर तीन पर बात करें तो मनित जसरोटिया 140-45 की स्पीड पर लगातार गेंदबाजी कर रहे हैं। इनका एक्शन देखने के बाद एक चीज समझ में आती है कि शॉर्ट पिच गेंद या हिट द डेक गेंद इनकी नेचुरल लेंथ है। आपने वरुण एरन को देखा होगा गेंदबाजी करते हुए कि पीछे की लेंथ से भी गेंद अच्छी खासी स्किड करके आती है, तो कुछ उसी तरह का मिलता जुलता एक्शन है। अभी ये फिलहाल Jammu and Kashmir under 25 team का हिस्सा थे, जो अंडर 25 टूर्नामेंट खेला जा रहा था, वहां पर परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है और सिर्फ 19 साल के हैं। ये चीजें नोट करने वाली हैं। इन सारे फास्ट बॉलर्स के बारे में इनकी एज जरूर देखते जाइए, क्योंकि इसमें ये बड़ी खास बात है कि जैसे जैसे ये आगे और खेलते जाएंगे, ऊपर के लेवल पर इनको और मौके मिलते जाएंगे, ये बेहतर जरूर होते जाएंगे। और I am sure जितने सारे फास्ट बॉलर की बात हम कर रहे हैं, इनमें से कुछ ना कुछ तो आपको जरूर इंडिया के लिए आगे आने वाले टाइम में खेलते हुए दिखाई देंगे।
इंडिया नहीं भी पहुंचे तो आपको आईपीएल तक आते आते बहुत सारे जम्मू कश्मीर के फास्ट बॉलर इस बार के आईपीएल ऑक्शन में जरूर दिखाई देंगे। उसके बाद नंबर दो पर बात करें तो waseem bashir, ये नाम आप पहले भी सुन चुके होंगे क्योंकि इन्होंने अपना नाम काफी बड़ा बना लिया है। जम्मू कश्मीर क्रिकेट की बात करें तो बड़े खतरनाक गेंदबाज माने जाते हैं। टोज और नोज सामने वाले बल्लेबाजों को इनके खिलाफ बल्लेबाजी करते हुए बचा के रखनी होती है। ऑलरेडी 145 प्लस पर गेंदबाजी कर चुके हैं, 150 के आंकड़े तक भी पहुंचे हैं। सिर्फ 22 साल की उम्र है। umran malik के बाद जो दूसरा तेज गेंदबाज चर्चा में आया था जम्मू एंड कश्मीर से, वो ये थे जो सिर्फ प्योरली तेज गेंदबाजी की वजह से जिनके बारे में जाना गया। तो इनका भी नाम बहुत बड़ा बन के निकल रहा है। अब ये नाम परफॉर्मेंस में आगे चल के कितना कन्वर्ट होगा ये आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल अंडर 25 जम्मू एंड कश्मीर टीम का हिस्सा ये इस साल थे, वहां पर इन्होंने अच्छी खासी गेंदबाजी की है। आईपीएल ऑक्शन में देखना पड़ेगा कि इनका नाम जब आएगा तो कौन-कौन सी टीमें इंटरेस्टेड होंगी इनके नाम के लिए। मेरी लिस्ट में ये रहेंगे दूसरे नंबर पर। उसके बाद पहले नंबर पर कुपवाड़ा से आने वाले basit bashir, सिर्फ 19 साल के basit bashir। जितने भी फास्ट बॉलर की बात मैंने अब तक की है, न सिर्फ इस वीडियो में, पहले भी जितने भी जम्मू कश्मीर के फास्ट बॉलर की बात मैंने की है, वो सारे रॉ टैलेंट हैं। उनमें से ये खिलाड़ी ऐसा है जो रॉ टैलेंट के रूप में आइडेंटिफाई जरूर हुआ था, लेकिन धीरे-धीरे करके जो इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट का स्ट्रक्चर है उसमें जाके अब कहीं ना कहीं रम गया है, क्योंकि एमआरएफ पेस फाउंडेशन में जाकर के under Glenn McGrath already trained हो चुके हैं, वहां पर एक अच्छा खासा वक्त ये बिता चुके हैं। उसके अलावा पंजाब किंग्स की टीम के लिए एक साल नेट बॉलर के रूप में भी इन्होंने अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया है और कगिसो रबाडा जैसे गेंदबाज के साथ भी इन्होंने नॉलेज शेयर की हुई है और बड़े-बड़े कोचेस के अंडर भी जाकर के ये क्रिकेट को समझ चुके हैं और आगे क्रिकेट कैसे लेके जानी है वो शायद इनको अब आइडिया बेहतर हो गया है, क्योंकि ओवरऑल जो सारी फैसिलिटीज और इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कैसे इस्तेमाल करना है वो सारी चीजें ये बेहतर ढंग से समझ चुके हैं और बेटर पोजीशन्ड हैं। जितने भी फास्ट बॉलर की बात की जाए, स्किल में भी शायद बहुत ज्यादा है, लर्निंग भी, एक्सपोजर भी इनको काफी अच्छा मिल चुका है। तो इस बार के आईपीएल ऑक्शन में मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि ये फास्ट बॉलर तो जरूर पिक होगा, बाकी कोई पिक हो या ना हो, लेकिन ये जरूर पिक होने चाहिए। हाइट इनकी जो 6 फीट 3 इंच की है वो इनके लिए एक बड़ा एडवांटेज लेके आती है, जिसकी वजह से इनको एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, गेंद मूव कराने की काबिलियत है और 140 क्लिक्स पर लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर अगर गेंद मूव कराता है और 6 फीट 3 इंच की हाइट से कराता है तो फिर मुश्किल बहुत होती है बड़े से बड़े बल्लेबाज के लिए बड़ा चैलेंज वो लेकर के आता है। और इन सब की इंस्पिरेशन कहीं ना कहीं जो इस वक्त पर हैं वो है umran malik। इंडिया के लिए जाकर खेले हैं, जो भी लिमिटेड मौके मिले हैं उनमें उन्होंने इंप्रेस किया है और ऊपर के लेवल पर जाकर के सडनली परफॉर्म करना किसी के लिए भी आसान नहीं होता। जैसे आप सब जानते हैं umran malik एक रॉ टैलेंट के रूप में आए थे। वो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर में वैसे वैसे उन सब चीजों से गुजर करके नहीं गए जहां पर एक खिलाड़ी डोमेस्टिक में 3 4 5 साल पकने के बाद जाकर के इंटरनेशनल क्रिकेट में खेलता है, तो फिर उसका प्रदर्शन और मैच्योरिटी जो होती है वो थोड़ी सी अलग होती है। और इसीलिए umran malik को आपको थोड़ा सा वक्त देना पड़ेगा ऊपर के लेवल पर ताकि वो अच्छा परफॉर्म कर सकें। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है तो आप सब लाइक जरूर करें। आप सब सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते, पूरा वीडियो देखने के बाद सिर्फ 5%, 3%, 2% दोस्त सब्सक्राइब करते हैं, तो आप सब जरूर सब्सक्राइब करिए क्योंकि इस तरह के वीडियोस ढेर सारे मैं आपके लिए और लेके आने वाला हूं। सिर्फ जम्मू कश्मीर देश का हिस्सा नहीं है जहां से नए नए और एक्साइटिंग क्रिकेटर निकल के आ रहे हैं, बहुत सारी और जगह भी हैं जहां से बड़े और एक्साइटिंग क्रिकेटर निकल के आ रहे हैं। आप सभी दोस्तों का बहुत शुक्रिया वीडियो में जुड़ने के लिए। Thank you, good bye, see you in next video.